omshanti. हम सभी अपने प्रियजनों को उनके जीवन में आने वाली निराशाओं, कठिनाइयों और चुनौतियों से बचाने की हर संभव कोशिश करते हैं, परंतु हम में से बहुत से लोग उनके दर्द को अपना दर्द मान लेते हैं और उनका दुख सहन नहीं कर पाते हैं। हम अपने जीवन में अनेकों भूमिकाएं निभाते हुए अपने परिवार और दोस्तों की केयर करना, उनकी देखभाल करना अच्छा मानते हैं, लेकिन जिस समय हम उनके दुख और दर्द में नकारात्मक भावनाएं पैदा करते हैं तो न केवल हम उनके दर्द को और बढ़ाते हैं, बल्कि उन्हें सुकून देने के बजाय और ही दर्द व पीड़ा दे देते हैं। जब भी परिवार का कोई सदस्य या फिर हमारे दोस्त दुख में होता है या वे कोई गलती करते हैं तो हम गुस्सा करते हैं या दुखी होते हैं, लेकिन वे चाहते हैं कि हम उन क्षणों में स्टेबल रहें, लेकिन हम रिएक्ट करते हैं और यह भूल जाते हैं कि वे पहले से ही दर्द में हैं और हमारे रिएक्शन उन्हें और अधिक नुकसान पहुंचा रहा है। किसी दुखी पीड़ित व्यक्ति को शक्तिशाली अनुभव कराने के लिए बताए गए स्टेप्स को फॉलो करें। पहला, जब भी कोई आपके साथ अपना दर्द बांटे तो कुछ समय के लिए रुकें, उस सीन के हलचल वाले वाइब्रेशन से स्वयं को अलग रखते हुए शांति से उन्हें सुनें। हमारी स्टेबिलिटी ही उन्हें शक्ति देती है। दूसरा, जब कोई गलती करता है तब भी उसे स्वाभाविक रूप से सही और गलत की पहचान होती है, बस उसके पास उस समय उस बात को सही तरीके से अप्लाई करना नहीं आता होगा। हमारी भूमिका उन्हें सलाह देने के साथ साथ सशक्त बनाने की भी है। प्यार भरे शब्दों से प्रोत्साहित करें, उन्हें उनकी रियल ताकत से अवगत कराएं, उनके गुणों को दूसरों के सामने उजागर करें और आशीर्वाद के वाइब्रेशन दें। तीसरा, जब आप उस बात को भावनात्मक रूप से अलग होकर देखते हैं तो आप चीजों को अलग नजरिए से देखकर सही एडवाइस दे पाते हैं। आपका माइंड स्पष्ट रूप से सोचता है और आपकी करुणा की भावना आपको सही तरीके से रेस्पॉन्ड करने में मदद करती है। अपने प्रियजनों को पॉजिटिव एनर्जी वाले वाइब्रेशन और शब्दों से दुआएं देते हुए उन्हें सशक्त बनाएं। omshanti.